उसके बाद से जो है कि आपका जो लाइनर पिस्टन होता है वो ख़त्म हो जाएगा, एक दिन इंजन सीज हो जाएगा। इंजन ऑयल बताया हुआ है कि भाई हमको इंजन ऑयल यहाँ तक मैक्सिमम चाहिए तो वहाँ तक चाहिए, क्योंकि अगर आप लेवल पर नहीं रखेंगे अपने ट्रांसमिशन ऑयल को तो दोस्तों बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं हमेशा कि Meraj भाई ये बताइए कि अगर Forklift में इंजन ऑयल हो गया या हाइड्रोलिक ऑयल हो गया या ट्रांसमिशन ऑयल हो गया या ब्रेक ऑयल हो गया, अगर ख़त्म हो जाए या कम हो जाए लेवल से, तो क्या इंजन पे या और भी जो चीज़ें हैं, जो गियरबॉक्स हो गया या ब्रेक पंप हो गया, हाइड्रोलिक पंप हो गया, तो उस पर क्या कोई प्रॉब्लम या कोई प्रभाव पड़ने वाला है? दोस्तों इसी टॉपिक बात करने वाला हूँ, ज़्यादा आपका समय न लेते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। हाय हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूँ कि आप सब जहाँ भी कहीं होंगे स्वस्थ मस्त और अपने काम में व्यस्त होंगे। दोस्तों देखिए, एक इंसान ने ही इस इंजन को क्रिएट किया है, इसको बनाया है, ठीक है ना। तो अगर इसमें इंजन ऑयल बताया हुआ है कि भाई हमको इंजन ऑयल यहाँ तक मैक्सिमम चाहिए तो वहाँ तक चाहिए। रीज़न क्या है कि इंजन बड़ा है, ठीक है, और बहुत जगह जो है कि उसको ऑयल को जाना है उतना दूर, यानी मान लीजिए इतना बड़ा इंजन होता है, ठीक है, और आप डालते हैं कितना ऑयल, उनतीस लीटर या चौबीस लीटर ऑयल पड़ता है, तो वो तो चेम्बर इतना बड़ा होता है, तो ऊपर तक कैसे जाएगा? तो वही बताता है कि मैक्सिमम यहाँ तक होना चाहिए और हाई यहाँ तक होना चाहिए। तो मैक्सिमम ये होता है कि चलो यार थोड़ा सा कम हुआ तो फिर आपको उसमें डालना है, थोड़ा तो चलेगा लेकिन डालना ज़रूरी है। अगर आप नहीं डालेंगे तो आपका इंजन थोड़े दिनों के बाद पहले तो गर्म होना शुरू हो जाएगा, धीरे धीरे गर्म होना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना, बार बार गर्म होगा, बहुत जल्दी हीट हो जाया करेगा, ठीक। उसके बाद से जो है कि आपका जो लाइनर पिस्टन होता है वो ख़त्म हो जाएगा, एक दिन इंजन सीज हो जाएगा इंजन ऑयल न रहने की वजह से। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हाइड्रोलिक जो पंप होता है, इसका हाइड्रोलिक टैंक, हाइड्रोलिक पंप, जहाँ टैंक से पंप खींचता है, उसका प्रेशर बहुत तेज़ होता है, बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है दोस्तों, ठीक है। अगर उसमें भी, अगर टैंकी में जो इसका हाइड्रोलिक टैंक होता है उसमें अगर कम हो जाए हाइड्रोलिक ऑयल, तब भी आप जो है कि इंजन गर्म होगा, बहुत ज़्यादा गर्म होगा, पूरा गाड़ी ही गर्म हो जाता है दोस्तों, ठीक है। मेरे साथ ऐसा हो चुका है इसलिए बता रहा हूँ मैं। और जो आपका हाइड्रोलिक पंप है या तो फट जाएगा या तो आवाज़ मार जाएगा एकदम से और बंद बंद जाम हो जाएगा हर एक चीज़, ठीक है ना। और बात कर लेते हैं हम आपका जो है कि जो ट्रांसमिशन ऑयल पड़ता है, जो गियर बॉक्स होता है, उसमें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जितना लेवल बताया गया उतना लेवल पर रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लेवल पर नहीं रखेंगे अपने ट्रांसमिशन ऑयल को तो भाई देखिए वो गियर होता है, ठीक है ना, वो गियर होता है, गियर उसमें चलता है और ट्रांसमिशन ऑयल उसको थोड़ा सा ठंडा भी रखता है और उसको जो है कि आवाज़ आने नहीं देता है गियर में से, ठीक है, इसीलिए उसमें ट्रांसमिशन ऑयल जो है कि पड़ता है और वो भी कम हो जाएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगा। दोस्तों देखिए, जहाँ जहाँ गेज लगा होता है, ये बात याद रखिएगा, पहचानने का तरीका बता रहा हूँ मैं आपको कि जहाँ जहाँ गेज लगा होता है ना, वहाँ वहाँ पर समझिए कि यहाँ पे जो मैक्सिमम और जो हाई लिखा हुआ है हमको उस पर रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं रखेंगे तो फिर दिक्कत है, वो इंजन सीज हो सकता है, ट्रांसमिशन जो ऑयल पड़ता है, जो गियर बॉक्स, वो गियर बॉक्स फट जाएगा या आवाज़ मार देगा या गियर टूट जाएगा, ठीक है, या हाइड्रोलिक पंप खराब हो जाएगा या इंजन सीज हो जाएगा। तो दोस्तों इन सब बातों पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है और पहचानने का तरीका यही होता है कि जहाँ जहाँ गेज लगा है वहाँ पे अनिवार्य है डालना, ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और जहाँ पे गेज नहीं है वहाँ पर दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है दोस्तों। मैं ऐसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में ही बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि कोई भी मैं वीडियो डालूँ यहाँ पे अपलोड करूँ अपने चैनल से तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.